ग्राम पंचायत देवली मजदूरों का मोहल्ला है, गरीबों की गंदगी कौन मिटाएगा साहेब। अगर अमीरों का मोहल्ला होता तो गंदगी कब की साफ हो जाती, ऐसा कहना है ग्राम देवली के पुरानी मिट्टी की खदान के आसपास रहने वाले लोगों का।
घरों के आसपास पानी भरा है, वह भी सड़ा हुआ। बदबू ऐसी है कि आप और हम वहां पर खड़े भी नहीं रह सकते और यह लोग यहाँ रह रहे हैं। पानी इकट्ठा होने से मच्छर इतने हैं कि रात भर सोने भी नहीं देते। बच्चे, महिलाएं और बूढ़े बीमार हो रहे हैं, लेकिन गरीब है, मजदूर हैं तो बदबू भी आने दीजिए, घर के आसपास पानी भी भर जाने दीजिए और मच्छरों को भी काटने दीजिए, क्या फ़र्क पड़ता है। जिम्मेदार तो सारी सुख सुविधाओं में आराम से अपना जीवन व्यतीत कर रहे हैं। अब आप कहेंगे कि यह लोग शिकायत क्यों नहीं करते, गरीबों की शिकायत सुनता भी कौन है। खदान के बिल्कुल नज़दीक रहने वाला गोविंदा, भारत चुनी माई और कोटवा लेन माई का कहना है कि पंचायत वालों को कई बार बता चुके हैं, लेकिन ग्राम सहायक कहता है कि पंचायत चुनाव के बाद नए सरपंच साहब को अभी चार्ज नहीं मिला है और मैं कुछ काम भी करवा नहीं सकता। नवागत सरपंच रोहित निहाल को बताया तो उनका कहना है कि चार्ज मिले तो काम करूँ, ऐसे कैसे करूँ। गांव के दशरथ राठौड़ का कहना है कि सरपंच और सचिव दोनों से इस संबंध में बात की, अभी प्रशासन से अनुमति लेकर इस समस्या का हल करें, लेकिन कुछ फायदा नहीं हो रहा है। शायद सामंजस्य की कमी है। लोग गंदगी, बदबू और मच्छरों में जीवन व्यापन करने को मजबूर है। बरूड से रामेश्वर कुमरावत की रिपोर्ट।
दादी, ये घर के पास जल इकट्ठा हो गया, इससे क्या समस्या हो रही?
क्या समस्या है रे तो देखो, अब हमारा तो घर डूबी रही है, मच्छर भी खूब एला पाड़ी रहा, हाँ गंदे भी खूब बीमार हो रहा।
तो पंचायत में गए थे क्या?
आओ पंचायत में भी गया था, अपन कोई नहीं सुनवाई हुई हमारा।
तो अब तुम क्या करोगे आगे?
अब एको कहीं भी निराकरण तुम करो, काशी धाम बोली रहे यार, हमको बहुत दिक्कत हुई रही, मचरा भी खूब काटी रही रात रात भरी, हम कहाँ जावा सब।
ये जल भराव इकट्ठा हो गया, इससे क्या समस्या हो रही है आपको?
ये समस्या इस मोहल्ले में रहने वाले गरीब लोगों को है और आपको पता ही है कि गरीब तो ऐसी जगहों पर रहने के लिए मजबूर रहते हैं हमेशा, क्योंकि पंचायत के जो चुनाव हो चुके हैं अभी, तो जो पुरानी पंचायत है उसकी तो भंग हो चुकी है, उसका तो कोई अधिकार बचा नहीं, और जो नई पंचायत बनी उसको अभी चार्ज नहीं मिला है। तो ये जो सचिव है और जो नया सरपंच बना है, इन दोनों लोगों की अभी थोड़ा सामंजस्य में कमी है। ये चाहे तो एडवांस में कुछ काम थोड़ा सा करवा सकते हैं, लेकिन इतनी फिक्र किसको है गरीबों की। गरीब तो ऐसे भी मच्छर वगैरह इन्हीं में रहने के लिए आदी रहते हैं हमेशा। तो ये बेचारे, इनकी बहुत समस्या, काफ़ी समस्या है। और मैंने भी इस संबंध में जो यहाँ के सरपंच सचिव है उनसे बात करी थी, लेकिन वो कुछ कर नहीं रहे हैं और इनकी परेशानी बेचारों की बढ़ती जा रही है। अब आप सोच सकते हैं कि इतनी बदबू आ रही है, यहाँ खड़े हैं अपन, तो ये कैसे रहते होंगे। लेकिन क्या है कि अब इनको देखने वाला कौन है? अगर कोई बड़ा व्यक्ति या बड़े लोगों का मोहल्ला रहता तो ये काम आसानी से हो जाता और जल्दी हो जाता।
क्या नाम है आपका?
दशरथ राठौर।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल SW24 news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।